आज आप जिस संघर्ष में हैं, कल के लिए यही संघर्ष आपकी आवश्यक ताकत बनता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashutosh और आपके अपने चैनल StellarFarming पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो जो है Integrated Farming से संबंधित रहने वाली, समेकित कृषि प्रणाली पर आधारित आज की वीडियो रहने वाली। और आज हम पहुंच गए हैं बिहार के नालंदा जिला के हरनौत प्रखंड में। माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का घर यहाँ से कुछ ही दूरी पर है। आज मैं जिस शख्स की वीडियो बनाने आया हूँ, ये राजकीय स्तर के निशानेबाज हैं, नाम है उत्तम जी। कार्य भी काफ़ी अच्छा कर रहे थे, उत्तम ही कर रहे थे, लेकिन सरकार और सिस्टम के निकम्मेपन की वजह से इन्होंने अपने प्रोफेशन को छोड़कर, या यूँ कहें अपने प्रोफेशन से तंग आकर फार्मिंग को चुना। चूँकि किसान का बेटा ही किसान बनता है, बाकी इस दुनिया में और कोई जो है ये ज़रूरी नहीं कि जो जिसका बेटा है वो उस चीज़ में जाए, लेकिन किसान का बेटा जो होता है वो दोस्तों इनहेरिट करके ही जो फार्मिंग वगैरह का जो गुण होता है वो पैदा होता है। जब आदमी को कुछ नहीं मिलता है तो अंत में फिर वो फार्मिंग को चुनता है, और इन्होंने भी फार्मिंग को चुना और आज समेकित कृषि प्रणाली को अपनाकर अपने आगे के जीवन के लिए, जीविकोपार्जन के लिए फार्मिंग कर रहे हैं। हमारा उद्देश्य वीडियो बनाने का तो रहता ही है, साथ ही ये भी प्रयास रहता है कि अगर कहीं कुछ गलत हो रहा हो या किसी तरह की सहायता अगर उनको पहुंचाया जा सके तो हम अपने दम पर ये कोशिश करते हैं और बोलने से बाज नहीं आते हैं। इसी संदर्भ में आज हम पहुंच गए हैं नालंदा जिला के हरनौत प्रखंड में उत्तम जी के फार्म पे। आज बात करेंगे हम समेकित कृषि प्रणाली के ऊपर, साथ ही हम थोड़ा सा चर्चा इनके निशानेबाजी के ऊपर भी करेंगे। तो आइए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। उत्तम जी, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
सर आपका भी स्वागत है और तमाम दर्शकों का भी मेरे फार्म पर स्वागत है और वीडियो देखने के लिए भी स्वागत है।
ए, कब से ये समेकित कृषि प्रणाली को कब आपने अपनाया?
सर हम ये 2019 में अपनाए इसको सर।
सबसे पहले फार्मिंग में किस चीज़ का फार्मिंग आप किए थे?
सबसे पहले हमने बकरी फार्म को किया था सर।
बकरी फार्म सबसे पहले किया, उसके बाद फिर ए, जो अन्य मीडिया का जो चैनल वगैरह है उसके थ्रू जो है आपको इंटीग्रेटेड रूप से जो फार्मिंग होता है उसका कंसेप्ट आपके अंदर आया।
जी। जी सर जी सर बिल्कुल।
तो फिर धीरे धीरे इस चीज़ को बढ़ाए। अभी ये जो पूरा एरिया है, लगभग कितने एरिया में ये आप पूरा सेटअप किए हुए हैं?
सर ये अभी पूरा दस कट्ठे एरिया में सेटअप किया गया है।
हम्म।
अब इसमें निर्माण हो रहा है और हुआ भी है कुछ।
लगभग कितना खर्चा इसमें बैठा?
लगभग अभी तक सर दस लाख रुपया लगभग लग चुका है इसमें।
ये ज़मीन आपका खुद का है?
जी नहीं सर, ये लीज पर लिया गया है दस साल के लिए।
कितना उसका कीमत क्या है?
वो सर लगभग चालीस हज़ार के आसपास है उसका कीमत।
प्रति वर्ष चालीस हज़ार रुपये आपको देने हैं।
जी जी जी।
यानी अगर हम कहें तो तकरीबन दस वर्ष का चार लाख रुपए आपको ज़मीन का भी देना है।
जी जी सर।
क्या आखिर उत्तम जी, क्या कारण क्या है कि निशानेबाजी कर रहे थे आप? अभी कुछ दिन पहले भी हरियाणा से आए, जैसा कि आपने बताया मुझे। फार्मिंग की कैस क्यों ज़रूरत पड़ गई?
सर निशानेबाजी तो मेरा बचपन सा एक शौक़ था और उसको हम पूरा करने में भी लगे, लेकिन कुछ परिस्थितियाँ ऐसा आ गया कि निशानेबाजी को करते हुए भी हमें अपने आप को बेहतर और बनाने के लिए इस तरह का फार्म का हमको दिमाग में एक सुझाव आया। उसको हमने धीरे धीरे मेहनत करके उसको आगे बढ़ाने का कोशिश किया और अपने आप को और थोड़ा मजबूत करने के लिए इसको हमको सहारा ले
नहीं नहीं, इतना बोलने का ज़रूरत नहीं है। बोलिए साफ साफ कि निशानेबाजी से पेट नहीं भरता है, जैसा कि अभी जो स्थिति है तो पेट भरने के लिए जो है वो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा।
जी, निशानेबाजी से तो पेट भरता नहीं है सर। पेट भरने के लिए तो आपको साइड से कुछ करना ही पड़ेगा। इसी साइड के चक्कर में हमने ये इस तरह का फार्म को अपना ज़रिया बनाया कमाने का और खाने का।
बिल्कुल दोस्तों, ये बात बिल्कुल सही है कि सन जब आपके पास संसाधनों का अभाव है तो ज़रूरी नहीं कि आप श्रेयसी सिंह और अभिनव बिंद्रा बन जाएं, क्योंकि सबके लिए यह कर पाना संभव नहीं हो पाता है। अभी अगर बात करें तो अभी हम देख रहे हैं कुछ कड़कनाथ उधर रखा हुआ है, कुछ उधर सोनाली है। कौन कौन सा अभी मुर्गे का कौन कौन सा नस्ल है?
सर मेरे पास मुर्गे का भी सोनाली है, RIR है और कड़कनाथ है।
लगभग कितनी संख्या है तीनों मिलाकर?
तीनों मिलाकर लगभग तीन सौ के आसपास होगा सर।
ये जो है वो मांस के उद्देश्य से इसको रखे हुए हैं या अंडे के उद्देश्य से?
मांस और अंडा दोनों का उत्पादन है यहाँ सर, और दोनों का सेल है यहाँ।
ए, मतलब बेचते हैं थोक भाव से या यहीं से रिटेल करते हैं?
रिटेल करते हैं सर, थोक भाव नहीं बेचते हैं।
लगभग क्या रेट कैसे देते हैं वो बताइए।
सर वो तो रेट है आर आई का लगभग ढाई सौ से तीन सौ के बीच में जाता है और ये सोनाली चार सौ से साढ़े चार सौ के बीच में जाता है और कड़कनाथ छः सौ रुपये के जी जाता है।
बत्तख अभी कितना है आपके पास?
बत्तख अभी सर चार सौ के आसपास है सर।
ये इस अंडे भी दे रही है या सिर्फ अभी ऐसे ही है?
अंडे भी दे रही है सर।
एक चीज़ आता है उत्तम जी की लोग जो बत्तख का जो कुछ वीडियो हमने बनाया है उस पर कमेंट लोग करते हैं और ये शिकायत करते हैं कि बत्तख को जो है वो पहला तो कि अंडा बेचने में समस्या आती है, और दूसरी बात कि बत्तख का जो है वो मांस सभी जगह प्रचलन में नहीं है, जिसके कारण बत्तख को बेचने में भी समस्या आती है। मान लीजिए कि दो वर्ष या कुछ दिनों के बाद जब बत्तख अंडा देना बंद कर देती है तो फिर उसको लोग बेच नहीं पाते हैं। तो कहाँ तक ये सही है?
ये बात बिल्कुल सही है सर, क्योंकि लोग तो यूट्यूब देख करके ज़्यादा क्वांटिटी में कर लेते हैं। तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में कीजिएगा तो आपको पहले मार्केट देखना पड़ेगा, मार्केट को समझना पड़ेगा। केवल पालने से तो कुछ होगा नहीं, आपको उसके लिए मार्केट तैयार करना पड़ेगा। तो उनको मार्केट के बारे में जानकारी नहीं रहता, इसका जानकारी तो ले लेते हैं, इससे में परेशानी हो जाता है उनको। ना अंडा सेल होता है, ना मांस के लिए बत्तख सेल होता है। इसलिए जो भी वैसे किसान हैं या फिर वैसे फार्मर जो इंटरेस्टेड हैं, वो छोटे स्तर से स्टार्ट करें।
अभी बात करें तो जो अभी आप इस समेकित कृषि प्रणाली को अपनाए हैं और सरकार भी बहुत चौड़े होकर मीडिया के थ्रू, अखबारों के थ्रू देखने को मिलता है ये कि समेकित कृषि प्रणाली को बहुत प्रमोट कर रही है। तो हम पूछना चाहते हैं कि किसी तरह का सहायता सरकार की तरफ से आपको मिला है कि नहीं? बगल में आपका कृषि विज्ञान केंद्र भी है और ऐसे करके तो आपको किसी तरह से सरकार से सहयोग मिला है कि नहीं?
सर बस 2020 में हमको मिला था सहयोग, वहाँ से 200 बनराजा प्रजाति का चूजा मिला था और एक शेड मिला था, 10 बाई 20 का शेड मिला था। उसके अलावा हमारे पास किसी भी तरह का सुविधा नहीं मिला।
अभी तक मतलब एक कहें तो उसको बस खाना पूर्ति करने के लिए वो दे दिया गया है।
जी जी बिल्कुल सर।
तो एक चीज़ और यहाँ बहुत अच्छा लगता है ये सब सुनने को कि आप किसी चीज़ को निरंतर बोलते हैं कि हम कृषि में किसानों को ऐसे सहयोग कर रहे हैं, वैसे सहयोग कर रहे हैं। हम साल में देखते हैं कि दो तीन बार अगर हम बकरी की, बकरी पालन के बारे में सिर्फ बात करें तो दो तीन बार अभी पिछले साल ही दो तीन वर्षों का एक वर्ष में दिया गया है अनुदान जो आता है, अठारह उन्नीस उन्नीस बीस और बीस इक्कीस का, ऐसे चीज़ों को रोक कर रखा जाता है और उसके बाद वो देते हैं। फिर भी हमारे कोई माननीय या आदरणीय कोई देख रहे होंगे तो अगर किसी तरह से आप अगर सहायता पहुंचा सकते हैं तो आप पहुंचाइए। बहुत अच्छा लगता है जब कोई अधीक्षण अभियंता पकड़ाता है और बहुत चौड़े से पकड़ाने के बाद बोलता है कि अगर मैं मुंह खोल दूंगा तो पटना तक हिल जाएगा, और शाम में उसको बरी कर दिया जाता है बिना किसी तहकीकात के। अभी हम बात करते हैं कि लगभग इस साइड में जो आपका बकरी है, लगभग कितनी बकरियां हैं आपके पास?
जी। लगभग अभी सोलह है सर मेरे पास।
ए, और शेड कितने एरिया में बना हुआ है?
शेड बना हुआ है बीस दस बाई तीस का बना हुआ।
ए, उत्तम जी एक चीज़ पूछते हैं कि जैसे और भी बहुत कुछ है, आप चाहते तो कुछ कहीं जॉब वगैरह भी कर कर सकते थे, फार्मिंग का कैसे ख्याल आया?
जी। जी। फार्मिंग का ख्याल इसीलिए आया सर क्योंकि सरकार का जिस तरह से व्यवस्था है कि जॉब में कुछ होने वाला नहीं है। 2018 में हमने जॉब के लिए अप्लाई किया था बिहार पुलिस और दरोगा स्पोर्ट कोटा से, तो उसमें सत्रह सीट दरोगा का था और सौ सीट सिपाही का था। बिना किसी इन्फॉर्मेशन का उसका वैकेंसी हो गया और उसके बाद जब उस पर किसी ने क्लेम किया तो उसमें नोटिस कारण बताओ, नोटिस जारी किया, उसमें मेरा सिलेक्शन हुआ था, लेकिन उसके बाद भी उसका कोई नतीजा नहीं निकला। इसी कारण हम जॉब का आशा छोड़ दिए सर।
और उसके बाद फार्मिंग को अपनाया आपने।
जी, फार्मिंग को अपनाया 2019 में, क्योंकि उसी समय हमको अनुभव हो गया कि बिहार में जॉब लेना बहुत मुश्किल है।
स्पोर्ट्स कोटा होने के बावजूद भी आपको जॉब नहीं मिला।
जी जी, बिल्कुल नहीं मिला, जबकि हम उसके हंड्रेड परसेंट दावेदार थे सर।
जबकि बात करें तो बहुत तरह से सुनने को मिलता है कि स्पोर्ट्स कोटा में जो है वो सीटें खाली रह जाती हैं, चूँकि जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो पहुंच नहीं पाते हैं।
जी, ये सब सर सरकार का अपना वो है, फ्लॉप का डाटा है, क्योंकि स्पोर्ट्समैन हैं, उनका सही से तहकीकात कीजिए, उनको बुलाइएगा तब ना समझ में आएगा। आप स्पोर्ट्स को बढ़ावा दे रहे हैं, आपके पास स्पोर्ट्स का डाटा है तो स्पोर्ट्समैन कहाँ चले गए हैं सब?
बिल्कुल।
आपके पास इतना बड़ा शूटिंग रेंज नीतीश कुमार जी खोले हैं, करोड़ों रुपया लगवाए हैं, तो उसका क्या डाटा आपका कहीं फीडबैक है कि आपको पाँच साल या दो साल हो गया तो उसका कहाँ रिजल्ट है, क्या है, कुछ नहीं है।
बिल्कुल।
उसमें पाँच छः लाख रुपया मंथली उसका खर्चा है, लेकिन उसका कोई रिजल्ट नहीं है, ज़ीरो रिजल्ट है। सिस्टम ही ख़राब है पूरा। करोड़ों रुपया लगाने से कोई फ़ायदा नहीं हुआ। नीतीश कुमार जी का कहा जाता है ड्रीम प्रोजेक्ट है, ड्रीम प्रोजेक्ट का ये हाल है।
बिल्कुल। देखिए दोस्तों, बिल्कुल सही बात उत्तम जी बताए और बिल्कुल यहाँ से कुछ ही कदमों पर जो शूटिंग रेंज है कल्याण बीघा में और काफ़ी खर्च करके वो बनाया गया है और आप देख सकते हैं कि ये जस्ट उस उस गांव के बगल के रहने वाले और इस तरह की बात कर रहे हैं। हमारा बस ये उद्देश्य है कि सही तरीके से ये बातें हमारे माननीय मुख्यमंत्री तक पहुंचे और आप सबसे मैं आग्रह करना चाहूँगा, किसी वीडियो में मैंने कभी कुछ नहीं बोला है, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से मैं आग्रह करूंगा कि आप इस वीडियो को शेयर करें और इस तरह शेयर करें कि कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप से उनको, उनके कानों तक ये बातें पहुंचे। और हो सकता है कि ऐसे आज ये हैं, बहुत सारे बिहार के अलग-अलग कोनों में अच्छे-अच्छे स्पोर्ट्स पर्सन होंगे जो इस तरह से पड़े हुए हैं और सही तरीके से उनको सहायता नहीं मिल पाती है। आगे की क्या योजना है?
आगे का योजना था सर, हमको शूटिंग में ही योजना है, क्योंकि भविष्य शूटिंग में ही बनाना है। ये तो साइड को पेट को चलाने के लिए किया गया है, क्योंकि वो तो ज़रूरी है, आपको ज़िंदा रहने के लिए भोजन करना ही पड़ेगा।
हम्म।
तो हमारा तो शूटिंग का ही लक्ष्य है सर, और हम मतलब खुद एक मतलब प्लेयर होने के नाते भी जो बच्चों को समय नहीं मिल पाता या नहीं सीख पाते हैं स्कूल के वजह से, तो हम उनको भी कुछ बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं, यहाँ अपने फार्म पर ही देते हैं।
जो उस साइड में जो आप रेंज अभी बना के रखे हुए वहीं पे?
जी जी बिल्कुल, अभी तो काम ही चल रहा है सर, लेकिन अभी हरियाणा में मैच आ गया था ऑलरेडी, दो चार दिन में हम टेम्परेरी रेंज सेटअप किए हैं, उसमें बच्चा रिजल्ट हमको बेहतर दिया सर, जितना हम मतलब बच्चे पर ध्यान दिए उतना।
बिल्कुल।
सरकार से क्या कहना चाहेंगे?
सरकार से तो हम कहना चाहते हैं सर, बस यही बात है कि आप जितना रुपया आप सरकारी खजाने से खर्चा कर देते हैं, आम पब्लिक को शोषण करके खर्चा कर देते हैं, उसको जिन अधिकारियों के बदौलत छोड़ते हैं उन अधिकारियों को थोड़ा टास्क लिया कीजिए, क्योंकि कम मतलब कि देख रेख के कारण वो पूरा फ्लॉप हो जाता है आपका ड्रीम प्रोजेक्ट।
बिल्कुल।
आप पैसा तो करोड़ों अरबों खर्चा कर दिए, लेकिन आपको देख रेख नहीं होने के कारण वो सारा चौपट हो गया। जिस तरह अभी आप शूटिंग रेंज कल्याण बीघा को देख सकते हैं, सरकार का अगर हमारे वीडियो को देखें तो हमसे सीधा भी आकर के सवाल जवाब कर सकते हैं। इसके लिए हमको कोई अथी नहीं है, हम किसी का दबाव में नहीं हैं, क्योंकि जो है सामने है वो हकीकत है। आप जितने बड़ा शूटिंग रेंज को खुला हो गया है उसका डाटा ले सकते हैं, फीडबैक ले सकते हैं। अगर एक कलाकार के अंदर हुनर है तो किसी भी पत्थर को मूर्ति का आकार दे सकता है, लेकिन अगर उसमें टैलेंट नहीं है तो किसी भी अच्छे भी पत्थर को तोड़ के रख देगा।
बिल्कुल।
वही है आज का बिहार का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स का मेन मुद्दा है।
बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए।
Thank you sir.
दोस्तों, ये थे उत्तम जी। स्थिति और हालात देखकर मन बहुत व्यथित हो जाता है, विचलित हो जाता है, जब सही तरीके से आदमी को सिस्टम और सरकार का सहयोग नहीं मिल पाता है। कभी हम भी इसी सिस्टम और सरकार के कारण जो हमारे, जो हमारा सपना था वो पूरा नहीं हो पाया। इसीलिए जब उस स्थिति को मैं देखता हूँ तो आज अंदर से आक्रोशित हो जाता हूँ। हो सकता है किसी को मेरी बातें बुरी लगी होंगी तो मैं क्षमा चाहता हूँ, लेकिन फिर भी सही बात और ऐसे ऐसे लोगों अगर होंगे और उनको सही तरीके से सरकार और सिस्टम का साथ नहीं मिलेगा तो समय समय पर अपनी बात को मैं लाते रहूँगा। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।